हेलो एंड welcome, स्वागत है आपका SamajikGyan पे। आज हम फर्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन आंसर करेंगे। Match the following, Narmada valley, hunting and gathering. सबसे फर्स्ट इन एग्जाम्पल जो है, सैम्पल जो है वो यहीं से मिल रहे हैं। नर्मदा वैली से हंटिंग और गैदरिंग के अवशेष मिले हैं। Magadha, the first big kingdom, सबसे बड़ा साम्राज्य कौन था? मगध, जो आज का बिहार है। Garo hill, earlier agriculture. Garo hill से प्रमाण मिलते हैं कि यहाँ सबसे पहले कृषि की गई या खेतीबाड़ी, एग्रीकल्चर की गई यानी खेतीबाड़ी की गई। Indus and its tributaries, Indus Sindhu नदी है और ट्रिब्यूटरीज उसकी सहायक नदियाँ। द फर्स्ट सिटीज़, जो पहली शहर जो देखे हैं वो इन्हीं के पास से मिले हैं। Ganga valley, cities about 2500 years ago. Ganga के तट पे जितनी भी बड़ी-बड़ी सभ्यताएं हैं वो यहाँ पे देखने को मिलती हैं, बहुत बड़े-बड़े शहर देखने को मिलते हैं। अब सेकंड क्वेश्चन है आपका, list one major difference between manuscript and inscription. Inscription और मैन्यूस्क्रिप्ट के बीच में क्या फ़र्क है? तो manuscript are the old books that gives hand written account. Manu का मतलब होता है हाथ से लिखा हुआ, हस्तलिखित, हस्तलिपि, ठीक है। These were written on leaves और bark of tree. Bark of tree होता है तने के ऊपर से, कई आपने पेड़ देखे होंगे जैसे यूकेलिप्टस का पेड़ होता है तो उसके ऊपर से पतले पतले से तने से उसके हिस्से निकलते रहते हैं। उसी तरह एक भोजपत्र का पेड़ होता है जिससे कि ये पत्ते निकल, ये तने निकलते थे और उसके ऊपर लिखा जाता था। Inscription are engraved from of writing use for various purposes. These were written on hard surface that is stone. Inscription होते हैं, शिलालेख जो होते हैं उनको खोद खोद के लिखा जाता है और ये किसी पर्पस के लिए लिखा जाता है, जैसे अपनी विक्ट्रीज़ लिखाने के लिए कि हमने वहाँ लड़ाई लड़ी और हम जीते, या राज आज्ञा, राजा ने कोई ऑर्डर दिया है जो लोगों को बताना है, तो उनके लिए इसको बेसिकली यूज़ किया जाता था। These were written on hard surface, hard surface पे यूज़ किया जाता था, स्टोन पे भी किया जाता था और उसके साथ ही मैंने आपको बताया कि धातु पर भी अंकित किया जाता था। Return to Rashida's question, can you think of some answers to it? Answer, one can know what had happened so many years ago through these way. किन किन रास्तों से आपको पता लग सकता है कि कई सौ साल पहले क्या हुआ था? सबसे पहले manuscript, inscription, old object recover from excavation. सबसे पहले मैन्यूस्क्रिप्ट जो हाथ से लिखी हुई हस्तलिपि पांडुलिपियां हैं, या फिर इंस्क्रिप्शन शिलालेखों से पता लगता है, या फिर ओल्ड ऑब्जेक्ट जो खुदाई में मिलते हैं जो आर्कियोलॉजिस्ट ढूंढते हैं, ठीक है। Make a list of as object the archaeologist may find which of these could be made of stone. कौन सी चीज़ें आर्कियोलॉजिस्ट ढूंढते हैं और कैसे?
आर्कियोलॉजिस्ट ढूंढते हैं कॉइन्स, ऑर्नामेंट्स। ऑर्नामेंट्स मैंने पहले भी आपको बताया गहने होते हैं जो पुराने टाइम पे लोग पहनते थे। Pans, pot, weapons, tools, remaining part of building, जो बिल्डिंग के टूटे फूटे हिस्से जो बच जाते हैं वो खुदाई में मिलते हैं। इंस्क्रिप्शन, प्लांट रिमेन और ओल्ड मैन्यूस्क्रिप्ट, बोन्स भी मिलती हैं। अब ये सारी चीज़ें किस फॉर्म में मिलती हैं, किन्हीं दो सतहों के बीच में फंसी हुई मिलती हैं। अब आप सोचिए कि प्लांट्स तो ऐसे हैं कि अगर मिट्टी में मिलेगा तो उसी के साथ में मिक्स हो जाएगा, तो कहीं पे फंसा रह गया और उसके ऊपर आके कोई दूसरी सतह लग गई और वो बच गया वहाँ पे। आप समझने की कोशिश कीजिए कि पैन, पॉट, वेपन्स ये सब पूरे साबुत, कुछ साबुत भी मिलते हैं, कुछ टूटे फूटे भी मिलते हैं। पहले के टाइम पे कुछ लोगों में ये भी परंपरा थी कि राजा है या कोई इम्पोर्टेंट पर्सन है तो उसके साथ में बर्तन दबाए जाते थे, उसका फेवरेट कोई कुत्ता, बिल्ली या कोई जानवर है वो उसको उसके साथ में दबाया जाता था। कुछ कपड़े रखे जाते थे ताकि ये, ये मान्यता थी कि मरने के बाद भी लोगों को कुछ ना कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है या उनकी फेवरेट चीज़ें जो हैं वो उनके साथ में दफना दी जाती थी। तो वही चीज़ें बाद में आर्कियोलॉजिस्ट को मिलती हैं इन सब चीज़ों को खोदने में। The one, the ones that could be made of stones are surface uses for writing inscription, remain of buildings, objects like tools, weapons etcetera. अगर आपको बनाने के लिए आता है तो आप वो वाला इमेज जो मैंने दी है वो बना सकते हैं, उससे आपको आसानी रहेगी। और अगर लिखने के लिए आता है तो आप ये तीन पॉइंट्स लिख सकते हैं कि ones could be made stone are surface uses for writing inscription, remaining building parts, remains of buildings और ऑब्जेक्ट्स लाइक टूल और वेपन्स एटसेट्रा। पांचवा क्वेश्चन है, why do you think ordinary man and women did not generally keep records of what they did. आम आदमी जो है हमारे आपके जैसे, वो लोग क्यों रिकॉर्ड नहीं मेंटेन करते थे। We think ordinary man and women did not generally keep records of what they did due to the following reason. First है, they did not know the art of writing in the beginning. Even some of them were not literate even after the knowledge of script. और तीसरा है, they were not having an interest in such work. They did not know the importance of keeping records of the events. The lack of historical sense was mainly responsible for it. Sixth question है, Describe at least two way in which you think the lives of kings would have been different from those farmers. Answer, the king used to live in palace or big house. The farmer used to live in hut or very small houses. The kings were dependent for their food on farmers. Farmers used to produce food for themselves and other people also. The king wore showy and costly clothes and ornaments. Farmers were wore simple and very cheap clothes. ठीक है, तो कोई भी दो लिखने हैं तो आप वन टू लिख सकते हो या टू थ्री लिख सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है seventh question, find the word craft persons on page of the text book in the in the list of in the list at least five different crafts that you know about today. Are the crafts persons man, woman, both man and woman? तो अब इस woman answer, the various craft पर crafts are dominate the person's present life at least here. First है today's craft person is artist, industrialist, architect, architects, musician, science scientist, actors, writers और sports person. Those craft persons are both man and women. Last question है इसका eighth question, what were the subject on which books were written in the past, which of these would be would you like to read? Before paper was discovered scholars wrote on dried leaf, सूखे पत्ते, ताड़ के पत्ते, ताम्र वो उस पर या भोजपत्रों पे लिखा जाता था, on the bark of birch tree and sometimes on copper और मेटल प्लेट्स एंड स्टोन्स। ये सब कुछ आपको पहले बता दिया है, सूखे हुए पत्रों पे, भोजपत्र, ताम्र पत्रों पे लिखे जाते थे ये चीज़ें। और बार्क जो होती है, भोजपत भोजपत्र का एक पेड़ होता था जिसमें से इसको तने से निकाले जाते थे, उन पे लिखा जाता था। और समटाइम्स कॉपर की मेटल और उसकी प्लेट्स पर और पत्थरों पे लिखा जाता था। जैसे हमने आपने पढ़ा है कि जब राजा राम का घोड़ा पकड़ लेते हैं बच्चे तो वो कहाँ सोने के उस पर उस वो सारी आज्ञा लिखी होती है। We would like to read Vedas, Ramayana, Mahabharata and Panchatantra. Vishnu Gupta ने लिखी है पंचतंत्र और इसमें बहुत प्यारी कहानियाँ हैं, अगर आपने नहीं पढ़ी हैं तो आपको पढ़नी चाहिए। विष्णु शर्मा ने, सॉरी, उसमें बताया है कि लाल बातूनी कछुए की कहानी है एक, उसमें बहुत सारी ऐसी कहानियाँ जिसमें जानवर बोलते हैं और उनको उनके माध्यम से एक शिक्षा दी गई है। I hope कि आपको इस चैप्टर की क्वेश्चन आंसर समझ आए होंगे, इससे आपको हेल्प मिलेगी। और अगर चैनल पे नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और वीडियो पूरा देखा कीजिए। Thank you, thanks for watching.